सब्सक्राइब करें और देखें एक दिल देहला देने वाली हॉरर स्टोरी बिना घबराए बेल आइकोन प्रेस करना ना भूलें इस कहानी के लेखक हैं दीरच कुमार सालों के रात के साड़े बारबज रहे थे कुलापूर में धाराशिव जाने वाली सेनियर कॉलेज के छात्रों की बस जंगल के रास्ते से गुजर रही थी ट्रिप खत्म करके वे वापस धाराशिव आ रहे थे दिन भर मौज मस्ती करने की वज़े से सभी छात्रे ठक कर सो गए थे दर्वाजे के सीट के पास विकास सर और सुशिल सर खर राटे ले रहे थे बस ड्राइवर विज़े मामा भी नीन में बस चला रहे थे उनके बगल वाली सीट पर प्यून पांडू मामा बैटे हुए थे कि तवी बस के सामने जंगली स्वोरों का जून आया विज़े मामा ने बस जंगल में रोक दी कुछ दिर में जब राफ्ता खाली हुआ तो बस फिर से चलने लगी कुछी दिर में विकास सर के पीछे ही दूसरी सीट पर बैठा शाम नीन से जाग गया शाम की उम्रे 21 साल थी पड़ाई में बहुत तेज था लेकिन हमेशा अकेला रहने वाला ना किसी से बनती थी ना ही उसका कोई दोस्ट था वह दूसरी सीट पर अकेला बैठा हुआ था सर टॉलेट जाना है सर ने आधी आँखे खोल कर खिरकी से बाहर देखा बस अभी भी जंगल में ही थी थोड़ी देर बैठ जाओ जब जंगल खत्म होगा तब मुझे उठा दो मैं बस रोक दूँगा वे बोले और फिर आँखे बंद कर सो गए शाम बस की खिरकी से बाहर देखने लगा और जंगल खत्म होने का इंतजार करने लगा कुछी देर में जंगल खत्म हुआ और बस विरान जगा पर आ गई उसने विकास सर को जगा दिया और उन्होंने ड्राइवर से बस को रोकने के लिए कहा जैसे ही बस रुकी विकास सर बोले किसी को टॉलेट होना है तो अभी उतर जाओ वरना बस सीदे धराशिव जाकर ही रुकेगी आवाद सुनकर पिछली सीट पर बैठा श्रिकांत नीन से जाक गया विकास सर टॉर्च लेकर पहले बस से बाहर उतर गया उनके पीछे पीछे श्याम और श्रिकांत भी उतरे और वो दोनों अलग-अलग जाड़ी के पीछे टॉलेट करने गये श्याम टॉलेट करके वापस आया लेकिन श्रिकांत अभी भी नहीं आया था कि तभी श्रिकांत जोर से चिलाया उसकी आवाद सुनकर विकास सर और श्याम उसकी और भागे लेकिन तभी श्रिकांत जाड़ी से बाहर आया क्या हुआ? क्यों चिल लाए थे? कुछ नहीं सर, चपल से होकर काटा पैर में चुबा उसकी आवाद सुनकर ड्राइवर और पियून भी नीचे उत्रे थे वह सब बस में वापस चड़ने ही वाले थे कि तभी एक बाइक बस के सामने आकर रुप गई अरे भाई सर, यहां के नहीं हो क्या आप? क्या आपको पता नहीं कि इस रास्ते पर लोगों को हमेशा चकवा लगता है? बाइक चलाने वाला बोला, चकवा नाम सुनकर विकास सर बोले? हाँ, पता है, पता है, हम बस सर निकली रहे हैं और वो सब बस में बैठ कर है सर, वो आदमी किस चकवा के बारे में बात कर रहा था? पिउनने अगले सीट से ही मुड़कर विकास सर से पूछा हिंदी में चकवा मतलब चलावा चलावा मतलब भूत कहते हैं, जो लोग रात में सफर करते हुए मरते हैं उनकी आत्मा चलावा बन जाती है चलावा रात को सफर करते हुए यात्रियों को पकड़ लेता है और उन्हें अपने गंतव या स्थल तक पहुँचने ही नहीं देता वो बस उन्हें उसी जगा पर घुमाते रहता है कितना भी भाग लो या फिर गाड़ी तेज भगाओ आप उसी जगा पर आप पहुँच जाओगे जहां आपको चलावा ने पकड़ लिया था या फिर वो लोग रास्ते से भटक जाएंगे और उस जगा पहुँच जाएंगे जहां पर चलावा उन्हें ले जाना चाहता है विकास सर ने बताया इसके बाद ड्राइवर बोला और या त्री रात भर उसी जगा पर बार बार घुमते हैं वो तब तक रास्ता भटकते हैं जब तक सूरज ना होगे जैसा ही सूरज उखता है उनकी ताकत कम हो जाती है मेरे कुछ ड्राइवर दोस्त हैं उनको भी छलावे ने पकड़ लिया था कहते हैं छलावा बस उनी या त्रीयो को पकड़ता है जो ठके हुए होते हैं क्योंकि उन पर हावी होना बहुत आसान होता है न फिर तो छलावा बहुत ही खतरनाक है प्यों गवराते हुए बोला अरे कुछ खतरनाक वतरनाक नहीं है यह सब अंदर विश्वास है ड्राइवर जब ठक जाता है तो रात में उसे रास्ता समझना मुश्किल हो जाता है इसलिए उसे ब्रहम हो जाते हैं और वो रास्ता भटकता है इसे ही अंपड लोगों ने भूत यानी चकवा या चलावा का नाम दिया है विकास सर बोले यह सभी बाते हैं श्याम और श्रेकान सून रहे थे नहीं सर चलावे होते हैं और कुछ चलावे तो जानलेवा भी होते हैं मेरे दादा जी को चलावे ने इतना परिशान किया था कि मरते मरते बचे थे रात को जितने भी एक्सिडेंट होते हैं उनमें से कुछ ना कुछ एक्सिडेंट चलावे के कारण ही होते हैं वो रात के बेरहम शिकार होते हैं यात्रियों की थकान और डर ही उनकी ताकत होती है शिकारियों की तरह ही वे यात्रियों को डराते हैं भगाते हैं और उनकी जान लेकर उनका शिकार करते हैं हमें बस इतना पता चलता है कि कार एक्सिनेंट में उनकी मौत हो गई है लेकिन मौत का कारण चलावा ही होता है सर, शाम ने डरावनी आवाज में कहा, सर इस पुछ मत सुनो, इसकी बुआ राइटर है, उन्हें से सुनी होंगी ये बाते, और राइटर लोगों का तो काम ही होता है बाते बनाना, उसी से तो उनका घर चलता है, पिछली सीट पर देख रहा था, बस किसी जंगल की बीचों बीच से गुजर रही थी, कि तभी उसने देखा, कि रास्ते की किनारे एक बंद पड़ी चाय की टपरी है, लेकिन ये चाय की टपरी तो मैंने पीछे भी पहले वाले जंगल में देखी थी, वो मन ही मन बोला, और खिलकी के बाहर देखने लगा, तब उसे पता चला, कि वो तो वही जंगल है, जो विरान जगह से पहले आया था, वा भागते हुए ड्राइफर के पास गया, विजय मामा नीन में बस चला रहे थी, बीच बीच में आख्या जबका रहे थी, विजय मामा, बस कौन से जंगल में है, है, होग वो जंगल तो कब का पीचे छुट गए ना, उनकी बहस सुनकर विकास सर नीन से जाग गए, क्या हुआ श्याम, सर हमें छलावा लग चुका है, उसने हमें पकड़ लिया है, क्यूंकि बस वापस उसी जंगल में आई है, जहां से पहले गुजरी थी, लेकिन विकास सर भी ड्राइवर की तरह उस पर विश्वास नी कर रहे थे, सर अगर आपको मेरी बात पर यकिन नहीं हो रहा है, तो बाहर देखो, अभी कुछ दिर रास्ते के किनारे एक ट्रक दिखाई देगा, जो एक्सिडेंट में पल्टी हो चुका है, और कुछी दिर में रास्ते के किनार विरान जगा पर पहांच गई, जहांपर वो कुछ दिर पहले टॉलेट करने के लिए रोक दी गई थी, यह देखकर सभी की आँखे फटी की फटी रह गई थी, विकास सर की तो बत्ती ही गोल हो गई थी, श्रिकान पिछले सीट से आगया चुका था, सब के चहरे का रंग उड़ गया था, बस अभी भी रास्ते पर चल रही थी, कि तभी वो फिर से वापस वही जंगल में पहांच गई, वो सभी जान गए, कि उन्हें छलावा ने पकड़ लिया है, ड्राइवर कोई दूसरा रास्ता मिलता है या नहीं ये देख रहा था, लेकिन फिर भी बस वा बाहर तभी निकल सकते हैं, जब सुबा हो जाए, इसका मतलब हमें रात भर इसी सड़क से गुजरना होगा, जंगल से विराने में और विराने से जंगल में, क्यों ना, हम सुबा होने का इंतिजार करते हुए, उसी विरान जगा फर रुख जाए, ड्राइवर बस चलाते ह नहीं है क्या, है, लेकिन वो अभी के लिए नहीं है, और वैसे भी, अगर जिस चलावे ने हमें पकड़ा है, अगर वो कमजोर हुआ, तो उसकी शक्तिया कुछी देर में कमजोर हो जाएंगी, और हम चलावे से छुट जाएंगे, फिर वो चलावा हमें नहीं पकड़ सकता इन सभी की बाते सुनकर, सोय हुए सुशिल सर जाग गए, अरे क्या हुआ, आल गया क्या मेरा बोरगाओ, सुशिल सर उबासी लेते हुए बोले, तभी सभी ने उन्हें गटी हुई गटना बता दी, ये सुनकर, सुशिल सर के तो मानो होशी उड़ गए, लेकिन तभी ड्र गाओं में आपका स्वागत है, ये देख सुशिल सर जोहर से चिला है, ये तो मेरा गाओं है, लेकिन हम यहां इतने जल्दी कैसे पहुँचे, हमें तो कोलापूर से निकले मुश्किल से दो घंटे हो गए हैं, और मेरा गाओं कोलापूर से 6-7 घंटे की दूरी पर है,